अब हम कहेंगे 3.2 उसकी सबसे पहले एक्जेंपल यह पेज इसलिए रख लिया जो पराणी वीडियो वाला था ताकि हम लोग इसकी help लेके easily तुम लोगों को समझा भी सको कि हमने यह चीज पढ़ी थी ओके शुरू करते है अब देखो question गया है check graphically whether the pair of equations x plus 3y equals to 6 and 2x minus 3y equals to 12 is consistent check whether the pairs कि यह consistent है या नहीं इफ सो अगर consistent है if सो अगर consistent है solve them graphical तब उससे graphically solve करना अगर consistent है तभी graphically show करना अजरवाईस no question ब्यान से देख लो उसने लिएख है check graphically whether the payers of equation this and this is consistent यह consistent है अगर consistent है if सो अगर consistent है then show it graphically तो हम पहले यह देखेंगे consistent है या नहीं कुछ बना नहीं ऎकर इस बाद मतलब हमारा काम काँ पहले कंपेर करके हमने देखना solution उसके पाद देखने graph बनाने या नहीं बना तो यहां से compare करेंगे लिखना कैसे है these are two equations suppose this is equation number one suppose this is equation number two compare equation with ax यह लिखना ज़रूरी है बचो हर बार बार यह चीज लिखने ज़रूरी है representation दे रहा हूँ आप लोगों को लिखने ऐसे यह तो यहां से compare करेंगे compare with equations with this तो a1 की value की आ जाएगी हमारे पास यहां पर a1 की value आएगी 1 b1 की value आएगी 3 पहली equation को पहले से compare कर रहा हूँ और c1 की value आएगी अब देखो equation में equal to 6 है यहां पर plus c1 है यहां पर equal to 6 है यहां पर plus c1 है तो c1 equal to से इधर साइड है वहां पर c1 equal to के उधर साइड है तो ज़्यादा अच्छा होगा इस equation को पहले इसी form में लिखना इस form में कैसे लिखा जाएगा x plus 3y 6 को इस साइड ले आओ minus 6 equal to 0 वैसे यह 12 भी इस साइड ले ओ यह आ जाएगा यहीं पर लिख लेते हैं 2x minus 3y minus 12 equals to 0 यह हमारी बन के certain equation अब यह हमारी बन के पहली equation अब यह हमारी बन के पहली equation तो c1 की value जब इसको इससे पहली equation से compare करेंगे c1 की value minus 6 वैसे ही a2 की value इससे compare करना आप 2 b2 की value minus 3 c2 की value minus 12 तो फहले ratio निकलेंगे a1 upon a2 कितना आया 1 upon 2 b1 upon b2 कितना आया 3 upon minus 3 3 upon minus 3 यह cut करके कितना आ गया minus 1 upon 1 c1 upon c2 is equal to minus 6 upon minus 12 minus minus 1 upon 2 आप देखो a1 upon a2 की value 1 upon 2 b1 upon b2 की value minus 1 upon minus 1 upon 1 तो यहां से दोनों की ratio प्राब्बन नहीं है तो इसका अधर c1 c2 निकालने की जरूट नहीं थी निकाल भी सकते हो गलत नहीं होगा इससे कोई फर्थ नहीं पड़ेगा तीनों निकाल लो चाहिए उसके बाद compare कर लो उससे यहां से हमारे पास आगया है a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 इस a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 तो इसका पहली condition लगी यहां से पहली condition के according answer क्या होगा हमारा so equations have equations have only one solution that is unique solution and equations are consistent consistent equations are consistent क्यों मैंने कहा था अगर एक भी solution हो तो equation क्या होती है consistent consistent है तो इसका मतलब उसने कहा था if so अगर consistent है then make the graph graphically तो अब हम इसका graph बनाएंगे अब देखो पहली define है कि अगर वो consistent है उसका एक solution है तो ग्राफ कौन सा बनेगा intersecting तो तुम लोगों का graph intersecting ही बनना चाहिए अगर intersecting की जगा यह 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 बन गया पैलल बन गया तो इसका मतलब तुम लोगों का graph जलत है तो याद रखना जब ग्राफ बनाएं तो तो तुम लोगों का बढ़ आत्सक्राइब होंगा exactly Loley एक र Oscar by के मैंनी जिए से मोरा और अगए श्याविदेटवटेटी अगए जैस्टिए पने जबाए जो तो case 2 y के value 0 ले ले लेते हैं x प्लस 3 y के value 0 equals to 6 x is equal to 6 case 3 case 3 में हम value ले ले लेते हैं x की value 3 3 प्लस 3 y equals to 6 3 y equals to 6 minus 3 3 उठा जाके minus हो जाएगा 6 minus 3 3 y के value आजाएगी तो यहां से हमारा table बन गया यहां से हमारा table बन गया x x की value जब 0 ले थे y की value आएटू जब y की value 0 ले एक्स की value आए 6 जब x की value 3 ले तो y की value आए 1 तो यह हमारे पहले case बन गया अब बनाएंगे second equation के equation 1 थी यह बनाएंगे equation second के equation second के आए हमारे पास 2x minus 3y equals to 12 case 1 x की value 0 2 0 minus 3y equals to 12 x की value यह तो 0 हो गया 3 divided minus 4 case 2 y की value 0 2x minus 3 0 is equal to 12 solution जचों मैं हर बर 3 जानके निकालता हूँ क्योंकि 2 से भी answer आ जाएगा यह नहीं है दो solution से answer नहीं आएगा 3 निकालने से verify हो जाता है कि हमारे straight line सही बनी है या नहीं बनी इससे management यह करूँगा कि हर बर 3 line नहीं बनाना 3 solutions ही बनाना case 3 x की बनी है 3 6 की बनी हो जाएगा 6 y की बनी हो जाएगा 6 5 हुआ कि छओ यह पिसम पनी हो दो क्ल Circलिकी X y x के value जब हमने 0 लई x के value 0 लई y के value आई minus 4 y के value जब हमने 0 लई x के value आई 6 और जब x के value हमने 3 लई तो y के value आई minus 2 अब हम इसका ग्राफ बनाएंगे अब ग्राफ बनाने के लिए पॉंट से नीचे से देखते हैं अब देखते हैं एक नेग्टीव एल्यु एक्स की नेग्टीव एल्यु निया इसका नेक्टिव पाथ हमें चाहिए नहीं पोजिटिव देखता है पोजिटिव देखता है पोजिटिव शिक्स तक है वान टू थी फोर फाइव सिक्स इजी ली बन गाएगा 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4,5,6,6,7,6,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7 अब पॉइंट्स लगाते हैं सबसे पहले जीरो टू जीरो टू उसको एक पॉइंट आए हमाई पर सिक्स जीरो उसको एक पॉइंट करके लगाना पहले एक कुशन बनाके उसके लाइन लगाना फिर सेकंड पॉइंट पॉइंट बनाए हमारा ग्राफ नियर बाउट इतने एरिये में इसली आ जाएगा इसली आ जाएगा hal पर उसके लिए पॉइंट कमार ग्राफ इतने एरिये में इसली आ जाएगा का पॉइंट इसली प Kirby क्योंट रिस नियर जोग मैंस पॉर जहो गांछी कि एधे Mr. second उसके बाद 6060 तो यही पॉइंट आ गया सेम पॉइंट इस वान इसका मतलब यह इंटरसेक्टिंग पॉइंट हो गया यह पॉइंट इसमें भी है आना तो हमाई पास एक ही इसमें पॉइंट इसमें पॉइंट है यही हमारा इंटरसेक्टिंग पॉइंट होगा थी माइनस टू थी माइनस टू यह बन गए हमारी सेकंड इक्विशन सेकंड राइन के आए इसकी लांग के आए थी माइनस ट्री वाइ इकोल्स टू आलव इसकी एक्विशन के आए एक्स ब्स ट्रीवाइ इकोल टू 6 कि हमारा ग्राफ इतने में आ जाएगा इसली आ जाएगा तो इतनी जगह हमारे पस फ्री पड़ी है हमार ग्राफ इंधकर यहां से क्लिए्ट हो घै वह कि हम अंध्य इसलीशन ग्राफ यहां प्रेंट नौलों सुट याय कि क क्रें यौज wij कि वेलू कि आई तो यह जो पॉइंट है, intersecting point है, यही x और y की value होगी, x की value आजाएगी 6, y की value होगी 0, clear, चो यह table दिखनी रहा है, इस table को यहाँ पर दुबारा बना लेते हैं, एक बार, ताकि easily visible हो जाए तुम लोगों को, x, y, 0, minus 4, 6, 0, 3, minus 2, चो यह मैंले बाद में आगे चाहिए, next question, अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, थोड़ सा तेज काम करेंगे, क्योंकि यही सब कुछ चलने और कुछ ग्राफ बनाने हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा फास्ट काम करेंगे, next वीडियो में, कुलने हुआ काम करेंगे, तुलने ही मेंभला करेंगे, ति और हैंगे